राधे राधे जी, आपका हमारे चैनल में बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हम आमलकी एकादशी के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की आने वाली एकादशी को आमलकी एकादशी कहते हैं। इसे आंवला एकादशी भी कहा जाता है। शास्त्रों के अनुसार भगवान विष्णु ने जब सृष्टि की रचना के लिए ब्रह्मा को जन्म दिया, उसी समय उन्होंने आंवले के वृक्ष को जन्म दिया। कहा जाता है कि भगवान विष्णु ने आंवले के वृक्ष को आदि वृक्ष के रूप में प्रतिष्ठित किया, जिसके हर भाग में ईश्वर का स्थान माना गया है। आमलकी एकादशी के दिन आंवले के नीचे बैठकर भगवान विष्णु का पूजन करने से सौ गायों के दान के समान पुण्य फल की प्राप्ति होती है। इस साल आमलकी एकादशी 25 मार्च को है। आइए जानते हैं एकादशी एवं व्रत पारण का शुभ मुहूर्त। एकादशी तिथि 24 मार्च बुधवार को सुबह दस बजकर बत्तीस मिनट से आरंभ हो जाएगी और 25 मार्च गुरुवार को सुबह नौ बजकर सैंतालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। हालांकि व्रत 25 मार्च को ही किया जाएगा। व्रत पारण का शुभ मुहूर्त 26 मार्च शुक्रवार सुबह छह बजकर तिरपन मिनट से आठ बजकर बारह मिनट तक है। इसकी अवधि दो घंटे और सत्ताईस मिनट रहेगी। आइए जानते हैं एकादशी व्रत का महत्व। पद्म पुराण में उल्लेख के अनुसार आमलकी एकादशी का व्रत नियम और निष्ठा के साथ करने से सैकड़ों तीर्थों के दर्शन के समान पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन व्रत और पूजन करने से भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होती है। व्यक्ति को सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इस दिन आंवले का बहुत महत्व माना गया है। भगवान विष्णु को आंवला अर्पित करना चाहिए। जो लोग व्रत नहीं रखते हैं उन्हें भी आंवले का सेवन करना चाहिए। ये जानते हैं आंवला एकादशी व्रत पूजा विधि। एकादशी को प्रातः जल्दी उठकर स्नान आदि करने के पश्चात भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प करें। भगवान विष्णु की पूजा आरंभ करें। उनके समक्ष घी का दीपक प्रज्वलित करें, धूप जलाएं और भगवान विष्णु को पुष्प अर्पित करें। यदि आसपास कोई आंवले का वृक्ष हो तो वहां पर जाकर धूप, दीप, चंदन, रोली, पुष्प, अक्षत आदि से पूजन करें। यदि आंवले का वृक्ष न हो तो भगवान विष्णु को आंवला अर्पित करें। पूजा संपन्न करने के पश्चात विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। द्वादशी तिथि यानी एकादशी तिथि के अगले दिन प्रातः उठकर स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु का ध्यान करें। इसके बाद किसी जरूरतमंद व्यक्ति या ब्राह्मण को भोजन करवाकर कलश, वस्त्र और आंवला आदि दान करके उन्हें दक्षिणा देकर विदा करें। पारण मुहूर्त में स्वयं भी भोजन ग्रहण कर व्रत का पारण करें।
हम आशा करते हैं कि हमारी यह वीडियो आपके लिए मददगार होगी। अगर हमारी वीडियोस आपके लिए मददगार होती हैं तो आप नीचे बने लाल बटन को दबाकर हमारे छोटे से परिवार का हिस्सा बन सकते हैं और उसके बगल में बनी घंटी को भी दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और अगर आपको हमारी वीडियोस में कोई कमी महसूस होती है तो हमें कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।